आज राज्यसभा में कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य विधेयक 2020 और कृषक कीमती आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक 2020 बिल ध्वनि मत से पास हुआ। तभी संसद में बहुत हंगामा शुरू हो गया। हंगामा इस कदर बढ़ गया कि सांसद वेल में आकर रूल बुक फाड़ने से लेकर माइक तोड़ने तक हर एक ओछी हरकत कर डाली। साथ साथ राज्यसभा के उपसभापति Harivansh Narayan Singh के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव भी ला, ला दिया। तो मेरा नाम है मुस्कान चौरसिया और आप देख रहे हैं द इंडिया इनसाइट। तो चलिए शुरू करते हैं। आज संसद में दो बड़े बिल पास हुए। हालांकि यह दोनों बिल ध्वनि मत से पारित हो गए, पर दोनों बिल का पुरजोर विरोध किया गया। इस विरोध में भारत की बड़ी बड़ी राजनीतिक दल सामने आई। बिल का विरोध का शुरुआत आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay singh ने करते हुए कहा कि इस बिल के जरिए किसानों को पूंजीपतियों के हाथ में सौंपने का काम किया जा रहा है। यह एक काला कानून है जिसका आम आदमी पार्टी की तरफ से विरोध किया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि आपने एफडीआई का जमकर विरोध किया था, लेकिन आज आप किसानों को पूंजीपतियों के हाथ में गिरवी रखने जा रहे हैं। देश के किसानों की आत्मा को बेचने जा रहे हैं। आम आदमी पार्टी के बाद सपा सांसद रामगोपाल यादव ने केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर पर तंज कसते हुए कहा कि मेरा मन कह रहा है कि यह बिल आपने बनाया ही नहीं है। कोई किसान का बेटा इस तरह की बिल नहीं बना सकता। रामगोपाल यादव ने साथ ही इस बिल को किसानों का डेथ वारंट बताया। वहीं इस बिल पर शिवसेना ने भी अपना विरोध जताते हुए शिवसेना के चर्चित सांसद Sanjay Raut ने कहा कि देश में 70% लोग खेती से जुड़े हुए हैं। पूरे लॉकडाउन में किसान की काम कर रहे थे। सरकार क्या भरोसा दे सकती है कि बिल के पास होने के बाद किसानों की आय दुगनी हो जाएगी और आगे देश में कोई भी किसान आत्महत्या नहीं करेगा। विरोध के साथ साथ कुछ पार्टियां इसके समर्थन में भी आई। इसका समर्थन करते हुए YSR Congress के विजय साई रेड्डी ने कहा कि पूर्व की सरकार मिडिलमैन का समर्थन करती थी। किसानों को अपने उत्पाद को लाइसेंस प्राप्त बिचौलियों और उनके कार्टेल को बेचने के लिए मजबूर होना पड़ा। उनके इस बयान पर कांग्रेस के सांसदों ने हंगामा किया। कांग्रेस के सांसद आनंद शर्मा ने इसे शर्मनाक करार दिया। वहीं जेडीयू के भी कृषि विधेयक का समर्थन किया गया। पार्टी के सांसद रामचंद्र सिंह ने कहा कि बिहार 2006 में एपीएमसी अधिनियम से हटने वाला पहला राज्य था। तब से कृषि उत्पादन और खरीद एमएसपी के साथ बढ़ी है। इस, इस सभी के बीच कई राज्यों के किसान ने इस बिल के खिलाफ प्रदर्शन किया, Tractor rally निकाली, यहां तक कि 25 तारीख को रेल रोको आंदोलन भी छेड़ दिया। साथ साथ आपको यह भी बता दें कि विपक्ष के द्वारा जो अविश्वास प्रस्ताव किया जारी किया गया है, उसे आप एक जुमला के तरह ही मान लें, क्योंकि विपक्ष के पास राज्यसभा में इस अविश्वास प्रस्ताव को पारित करने के लिए पर्याप्त संख्या नहीं है। आज के लिए बस इतना ही। इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।